हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Very good morning to all of you. StudyIQ IAS Hindi पे आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी परिचर्चा होने वाली है वो इस विषय पे होने वाली है। बहुत सारे स्टूडेंट के मन में जिज्ञासा रहती है कि फर्स्ट Attempt में IAS कैसे बने, है ना। तो फर्स्ट Attempt में IAS बन भी सकते हैं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो फर्स्ट Attempt में IAS ही नहीं बनते बनते बल्कि टॉप भी करते हैं, है ना, ध्यान रखिएगा। तो ऐसे में लेकिन हमें कुछ मूलभूत बातों को जानना जरूरी है। तो आज की जो परिचर्चा होगी हम उसी में इस बात को जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो भाई हमारे देश का सबसे प्रतिष्ठित पद है IAS की परीक्षा। प्रथम प्रयास में यदि हमें IAS बनना है उसके लिए हमें कुछ विशेष प्रयास भी करने पड़ेंगे, ध्यान रखिएगा, विशेष प्रयास भी करने पड़ेंगे, क्योंकि केवल सोचने से तो हम फर्स्ट Attempt में IAS या प्रथम प्रयास में IAS हम नहीं बन पाएंगे, या जो आप जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए विशेष प्रयास क्या करने हो। सबसे पहला मुद्दा तो ये है कि जब भी, भी आप एग्जाम में बैठोगे, है ना, तो उससे कम से कम दो से ढाई साल पहले से आपकी पूरी प्रिपरेशन शुरू हो जानी चाहिए बेहतर तरीके से। यानी आपका जब जब भी, भी आप परीक्षा में बैठो, मान लीजिए आप परीक्षा में इस पॉइंट पे बैठेंगे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं दो हज़ार छब्बीस के स्टूडेंट की बात करूं, भाई दो हज़ार छब्बीस में मुझे Attempt, तो आपके पास अभी दो हज़ार चौबीस है लगभग पूरा और दो हज़ार पच्चीस है और छब्बीस में मान लो मई में आपका एग्जाम होने वाला। तो अगर आप अभी दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार पच्चीस ये दोनों साल बाकायदा पूरे डेडिकेशन के साथ जब आप बेसिकली लगोगे इस प्रिपरेशन में, तब जाके आप दो हज़ार छब्बीस में प्रथम प्रयास में IAS बनने का सपना देख सकते हो, है ना। कई बच्चे ऐसे हैं छह महीने तैयारी किए हुए हैं, पीटी देने चले गए और हम तो प्रथम प्रयास में IAS बनेंगे। होने को तो कुछ भी हो सकता है, बट UPSC के फील्ड में थोड़ा कठिन है, क्योंकि भाई UPSC का अपना एक सिलेबस है, अपनी एक पूरी की पूरी प्रिपरेशन है, और यदि आप UPSC की प्रिपरेशन करोगे तो आपको कम से कम डेढ़ साल का समय चाहिए ही चाहिए पूरा जीएस, एसए, CSAT, करंट अफेयर्स, ये सारी चीजें तैयार करने के लिए, और साथ ही आपको ऑप्शनल भी तैयार करना है आप, आपका। तो डेढ़ साल प्लस हम छः सात महीने और लगा लें, तो आप ये मानिए कि कम से कम दो साल आपको कड़ी मेहनत चाहिए ही चाहिए। दो साल की मेहनत जब आपकी हो जाएगी, उसके बाद जब आप Attempt देंगे तो हाँ, आप बिल्कुल प्रथम प्रयास में ही IAS बन सकते हैं। इसके लिए करना क्या होगा?
तो आपको अभी से लगना पड़ेगा, जो भी बच्चे 2026 में Attempt देने वाले हैं। मैं आपको गलतियां भी बताऊंगी कि स्टूडेंट गलतियां कहाँ करते हैं। तो भाई आप क्या, आपको क्या करना है, आप जीएस पढ़िए बहुत अच्छे से। जीएस को आपको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, आपको पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जीएस को पढ़ना है। इसके साथ आप अपना ऑप्शनल जो होगा, जो आपका वैकल्पिक विषय होगा, उसके भी अब मतलब दो पार्ट होते हैं, तो उस, उसको भी आपको पूर्ण तैयारी उसकी करनी पड़ेगी। तो ये पूरी तैयारी, ये कोई क्लर्क का जीएस नहीं है कि 10 दिन में हो जाएगी, 6 महीने में हो जाएगी, नहीं भाई। सब्जेक्ट्स हैं, ढेर सारे सब्जेक्ट्स हैं, और सब्जेक्ट्स केवल आप केवल ऑब्जेक्टिव पेपर नहीं है कि भाई हम केवल जो है थोड़ी थोड़ी समझ बना ले और उससे हो जाएगा। ये बहुत ठीक ठाक टफ एग्जाम है, पूरा जीएस है, है ना। जीएस में आपका पूरा इतिहास, जिसमें ancient, medieval, modern, art and culture, geography, society, polity, governance, IR, social justice, economy, internal security, science, ये क्या नाम है, साइंस एंड टेक, ठीक है। इसके अलावा डिजास्टर मैनेजमेंट, एनवायरनमेंट, एथिक्स, ये केवल आपको जीएस में पढ़ना है बेटा। उसके बाद आपका ऐसे अलग, ऐसे हो गया। सी सेट, यदि हम पीटी की बात करें तो सी सेट अलग है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको सारे सा, के सारे सब्जेक्ट्स जो हैं आपको, यदि आपकी आपको जीएस, पीटी और मेंस के दृष्टिकोण से कंप्लीट करनी है तो ये सारे मुद्दों पे आपकी बहुत बेहतरीन समझ होनी चाहिए। आपको लिखना आता हो, है ना, आप क्वेश्चन की डिमांड को समझते हो, साथ ही आपका ऑप्शनल भी तैयार हो, ठीक है। तब जाके आपका जब ये सब कुछ तैयार है तो आपको एक स्टेज पे आना चाहिए कि हाँ अब मैं तैयार हो चुका हूं या हो चुकी हूं। सही तरीका यही होता है परीक्षा पास करने, ठीक है। सही तरीका यही है कि अब हमारी तैयारी हो चुकी है, अब मुझे पीटी अब देना है। और दिमाग में ये मान के चलो ना कि मान लीजिए आपने इस पॉइंट पे पीटी दिया और आपका मेंस ही तैयार नहीं है, तो भाई पीटी क्यों दे रहे हो, मुझे तो ये समझ में नहीं आता। क्या आपको ये पता नहीं है कि अगर गलती से पीटी हो भी गया, पहली बात तो बिना मेंस को अच्छे से पढ़े पीटी पास करना भी थोड़ा टफ हो जाता है, क्योंकि पीटी अपने आप में केवल पीटी नहीं है। जब तक आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कंसेप्ट क्लियर नहीं है, मतलब बहुत एज, बहुत लाभ रहता है ऐसे बच्चों को जो मेंस पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे एक तरीके से क्वेश्चंस को हम इन आइडियाज पे सॉल्व कर पाते हैं पीटी के, ठीक है जी। हमने जो है पीटी दे दिया, मेंस पीटी के बाद पढ़ेंगे। अरे भाई इस बात को समझिए कि पीटी और मेंस के बीच में कितने महीने का गैप है, मैक्सिमम 2 से 2.5 महीने, two to two and half months का गैप है। तो ऐसे में क्या कोई भी एक सामान्य मानसिक प्रवृत्ति का व्यक्ति, मैं सामान्य मानसिक प्रवृत्ति के व्यक्ति से यहाँ पे इसलिए अर्थ कर रही हूँ कि भाई कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसमें दैवीय शक्ति हो, तो मैं उस दैवीय शक्ति वाले बच्चे की बात तो कर नहीं रही कि भाई वो 24 में से जो है 22 घंटे पढ़ सकता है इस 2.5 महीने। मैं ऐसे बच्चों की बात नहीं कर रही, वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, हो सकता है आप में से भी कुछ बच्चे ऐसे हो, ठीक है। मैं उन बच्चों की बात कर रही हूँ जो ऑर्डिनरी, बिल्कुल सामान्य बच्चे हैं, है ना, जो चौदह पंद्रह घंटे फुल कंसंट्रेशन से पढ़ सकते हैं, है ना। मैं ऐसे बच्चों की बात कर रही हूँ। क्या ये पॉसिबल है कि आप दो से ढाई महीने में पूरा मेंस कवर कर लोगे, जीएस के चारों पेपर, उसके बाद एसे, उसके बाद ऑप्शनल? क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल। तो आप इस कुचक्र को समझिए पहले कि किसी बच्चे ने बिना मेंस को तैयार किए, बिना ऑप्शनल को तैयार किए पीटी दे दिया, अब वो मेंस होने वाला है दो महीने बाद, है ना। पहली बात, इसके दो संभावना थी कि पीटी फेल हो गया, ठीक है, तो बात ही खत्म। मान लीजिए पीटी पास हो गया, तो चलो पास हो गया, तो क्या ये मेंस पास कर पाओगे? नहीं कर पाओगे भाई। इसमें पॉइंट वन परसेंट चलो हम संभावना मान लें कि कर पाएंगे, ठीक है। ये बिल्कुल मैंने सिर्फ आपको खुश करने के लिए लिखा है, बिना मेंस पढ़े नहीं मेंस पास कर पाओगे भाई। इसमें फिर वो देवीय शक्तियां भी यहाँ पे थोड़ी कमजोर हो जाएंगी, ध्यान रखना, क्योंकि जब तक आप आपको मुद्दे की समझ ही नहीं है, क्वेश्चन लिखना ही नहीं आता है, तो फिर नहीं कर पाओगे, है ना। तो ऐसे में क्या होता है, ये कुछ चक्र चलता रहता है फेलियर का। आप यहाँ पे पीटी पास हो गए, सॉरी पीटी फेल हो गए मान लो, बिना तैयारी किए, अभी मेंस की तैयारी नहीं है, माथा पकड़ के चार महीने खराब कर दिए, हाय रे फेल हो गए, पास हो भी जाते तो क्या कर लेते, जब तक मेंस तैयार नहीं है, कड़वी लगेंगी, बट सच्चाई यही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो फिर अगले साल आ गया, ऐसे ही कुछ चक्कर में फंस गए। इसीलिए जो भी बच्चा सीरियसली, बिल्कुल सिंसियरली तरीके से तैयारी करना चाहता है और सच में इस मंजिल को प्राप्त करना चाहता है, उस बच्चे को एक सही स्ट्रेटेजी, सही टाइमिंग्स और हर चीज में बैलेंस बनाने की जरूरत है, और तब जाके उसे डिसीजन लेना होता है कि मुझे Attempt देना है कि नहीं देना, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहली बात है, जब भी, भी आप परीक्षा दें तो परीक्षा से पहले ही, यानी पीटी में बैठने से पहले ही आपका पूरा का पूरा जीएस, ऑप्शनल और एसे ये बहुत अच्छे से तैयार होना चाहिए, ठीक है। ये तैयार होगा तो आप अब आते हैं पॉजिटिव पक्ष पे। अभी तक तो मैंने नेगेटिव पक्ष बताया कि बच्चों का थॉट प्रोसेस क्या होता है और किस तरीके से वो एक फेलियर के कुचक्र में चलते रहते हैं, घूमते रहते हैं, उनको ये समझ ही नहीं आता कि हमारा फर्स्ट स्टेप ही गलत था। उसके बावजूद भी ठहर जाएं। मान लो ऐसे बच्चे जिन जिनका भी मेंस तैयार नहीं है, तो एक साल गैप ले लो यार, बात समझ में, एक साल ऐसे ही बीत जाएगा। अगर उस एक साल का अच्छे से यूटिलाइजेशन कर लिया तो क्या पता अगले साल रैंक लगा दो। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, इस वाले पॉइंट पे आप जब आपका ये पूरा तैयार है तो अब आप पीटी दोगे। मान लीजिए आपका पीटी हो जाए, जो कि संभावना ज्यादा रहेगी क्योंकि आपने सारे मुद्दों को कंसेप्चुअली क्लियर किया है, प्रैक्टिस की है, है ना। जब आपका पीटी पास होगा तो आपके पास जो ये दो से ढाई महीने रहेंगे, इसमें आप टेस्ट सीरीज लिखोगे मेंस की, है ना, इसमें आप जो है रिवीजन करोगे, कई कई बार रिवीजन करोगे, टेस्ट लिखोगे। अब आप सोचो, अब आप बैठे मेंस में, तो आपके मेंस पास होने की संभावना कितने परसेंट बढ़ जाएगी? जैसे हम ये बोलते हैं ना, तीन लाख बच्चे बैठ गए, चार लाख बच्चे बैठ गए, आप यकीन मानो उन तीन चार लाख में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका मेंस तैयार नहीं है, पता नहीं वो क्यों पीटी में बैठने के लिए बैठ रहे हैं। अपने आप से पूछो ना, अब हम हमको तो नहीं पता, किसी भी टीचर को, अब बहुत सारे बच्चे सुन रहे होंगे, नहीं पता कि आपका कैलिबर क्या है, आपकी प्रिपरेशन का स्तर क्या है, ये तो आपको ही सबसे बेहतर तरीके से पता होगा, ठीक है। तो खुद से क्वेश्चन पूछो कि क्या मेरे से पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, आईआर या जिस भी विषय का क्वेश्चन पूछा जाए, क्या मैं उसे लिखने की कंडीशन में हूँ? क्या मुझे कंसेप्ट्स पे क्लियरिटी है? क्या मुझे क्वेश्चन की डिमांड समझ में आती है? यदि आती है तो वेल एंड गुड, आप इस योग्य हो गए हो कि आप एग्जाम में बैठ पाओ। उसके बाद जब आप मेंस लिखोगे ना तो आपके पास होने का जो प्रतिशतता है वो बढ़ जाएगी। उसके बाद बचा इंटरव्यू, तो इंटरव्यू में तो भाई आप अच्छा करोगे ही क्योंकि आपने तो समग्र तैयारी की हुई। असली तरीका यही होता है परीक्षा में बैठने का। बात समझ में आई? तो प्रथम प्रयास में IAS बन सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको तैयारी कम से कम डेढ़ से दो साल पहले से करनी पड़ेगी। अब यदि हम इस तैयारी को थोड़ा विस्तार से देखें तो भाई आप कैसे क्या करोगे? तो सबसे पहला पॉइंट है आपको अपना जो सिलेबस है ये बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, बिल्कुल कंठस्थ होना चाहिए, कौन से पेपर हैं, किस पेपर का क्या टॉपिक है, और एक एक टॉपिक के ऊपर जो आपका एक एक टॉपिक है ना, एक एक टॉपिक के ऊपर आपकी जो समझ है वो बहुत ही शानदार होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट है आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस करो भर भर के, जिससे आपका पीटी पास हो सके। आप आंसर राइटिंग कीजिए, आंसर राइटिंग आपको भर भर के करनी पड़ेगी, तब जाके आप मेंस में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। भाई आपको कितना भी ज्ञान है, वो ज्ञान आपके पास है, लेकिन जब तक आपको उस ज्ञान को प्रेजेंट करना नहीं आता, लिख के बताना नहीं आता, तब तक आपके उस ज्ञान का कोई लाभ नहीं। तो आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर, मेरा एक स्टूडेंट है अंकित, अंकित नाम है, है ना, टेलीग्राम पे मैसेज करता है, उसने 365 हार्ड चैलेंज डे ले, ले रखा है। मेरे ख्याल से उसका छियासठवां दिन है, मतलब छियासठवां दिन वो लगातार मुझे एक क्वेश्चन लिख के भेजता है। आज तक चाहे आंधी आए, तूफान आए, कुछ भी हो, उस बच्चे ने कभी मिस नहीं किया। तो ऐसे बच्चों का सिलेक्शन नहीं होगा तो किसका होगा? डेली एक क्वेश्चन भेजता एक ही है, लेकिन कम से कम उसने हार्ड चैलेंज तो लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे डेली एक क्वेश्चन लिखना है। कितनी बड़ी बात है ये। आपको आपको थोड़ी छोटे, अरे एक ही तो लिखता है, अरे भाई एक लिखना तो शुरू करो पहले, धीरे धीरे। लेकिन अब सोचो जिस दिन वो तीन सौ पैंसठ आंसर लिख लेगा, उसके बाद वो बच्चा कभी आंसर लिखने से डरेगा क्या? कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, वो आंसर लिखने से डरेगा नहीं, क्योंकि वो इतनी प्रैक्टिस कर चुका है। ये प्रैक्टिस चाहिए, ये जिद चाहिए, ये जुनून चाहिए, तब जाके आप प्रथम प्रयास में IAS ऑफिसर बन पाओगे। तो आपको पीवाईक्यू की प्रैक्टिस करनी है, आपको आंसर राइटिंग करनी है, एक एक टॉपिक पे अपनी समझ बनानी है, साथ ही जो है आपको करंट अफेयर्स को बहुत ही शानदार तरीके से अप टू डेट, अपने नोट्स को अप टू डेट करते हुए चलना है, है ना। इसके साथ मैं बता सक बोल सकती हूँ कि जो एनसीईआरटीज हैं, एनसीईआरटीज पे अपनी कमांड बना लो, क्योंकि एनसीईआरटीज बेसिक हैं बट बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपको एनसीईआरटीज की समझ बेहतर तरीके से हो गई तो बेसिक आपका स्ट्रॉन्ग हो गया, एडवांस लेवल फिर आप बेहतर तरीके से लोगे। तो ये सब काम आपको करना पड़ेगा। और अगला मुद्दा है निरंतरता। आपकी पढ़ाई में निरंतरता होनी चाहिए। यदि आप आज पाँच दिन पढ़े, फिर छः दिन नहीं, फिर आठ दिन नहीं पढ़े, फिर तीन दिन पढ़ लिए, फिर दो दिन नहीं पढ़े, इससे आप कभी भी अपने सिलेबस को बेहतर तरीके से पूरा नहीं कर पाओगे, कभी भी पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पढ़ नहीं पाओगे। क्योंकि जो व्यवधान आते हैं ना पढ़ाई के बीच में, कई बच्चों को लगता है मैं डिप्रेशन में हूँ, मैं थोड़ा उदास रहता हूँ, रहती हूँ, उसके पीछे के रीजन समझ के देखना। आपके कोई व्यक्तिगत कारण हो उन पे तो मैं नहीं जा रही हूँ, इस एज में अन्य कारण भी हो सकते हैं डिप्रेशन या नेगेटिविटी के, है ना, समझ ही रहे होंगे। बट एक जो मेन कारण मैं पढ़ाई के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ, सबसे बड़ा कारण होता है डिप्रेशन और नेगेटिविटी का, वो ये क्योंकि हम कंटिन्यूटी के साथ उतनी मेहनत नहीं कर पा रहे हैं जितनी इस एग्जाम के लिए ज़रूरी है। हम पाँच दिन पढ़े, चार दिन नहीं पढ़े, फिर अगले दिन दो दिन पढ़ेंगे तो बड़े बुझे बुझे मन से, क्योंकि चार दिन वेस्ट कर चुके हैं। आप लगातार चार महीने पढ़ के देखो ना, आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ जाए, ठीक है। तो ये कॉन्फिडेंस, ये निरंतरता, ये बेसिकली अपने ऊपर पूरा विश्वास, नेगेटिव नेगेटिविटी से दूर रख, रहना, ये सारी चीज़ें इस एग्जाम के लिए ज़रूरी हैं भाई। आपकी कंटिन्यूटी से डेढ़ से दो साल की मेहनत, ये कब मेहनत है? ये परीक्षा देने से पहले, परीक्षा में बैठने से पहले की ये जो दो हजार दो डेढ़ से दो साल की मेहनत है ना, बैठने से पहले, ये मेहनत बहुत ज़्यादा, ये मेहनत सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये मेहनत है, ध्यान रखिएगा। यदि ये मेहनत आपने बहुत ज़बरदस्त तरीके से कर ली तो पीटी भी होगा, मेंस भी होगा, इंटरव्यू भी होगा और IAS भी होगा, या जो भी आपका ड्रीम है, IAS, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस, जो भी चाहते हो वो बनोगे। बात समझ में आई? दिक्कत कहाँ है? दिक्कत ये है कि छह महीने तैयारी कर ली, बैठ गए पीटी में, उसके बाद कुछ चक्र में फंसते चले गए, फेलियर झेलते चले गए, क्योंकि तैयारी संपूर्ण नहीं हुई। ठीक है, तो संपूर्ण तैयारी करनी पड़ेगी, सबसे बड़ा सूत्र आज का यही है। इसके साथ यदि आप बेहतर तरीके से तैयारी करना चाहते हो, 2025, 26, 27 में Attempt देना चाहते हो, तो आपको आपको पूरा जीएस कंप्लीट करना पड़ेगा, है ना, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप हमारे StudyIQ IAS Hindi के P2I बैच से जुड़ सकते हो। पीटी, मेंस, इंटरव्यू तीनों स्तर की प्रिपरेशन है जीएस की।
जिसमें बेसिक से एडवांस लेवल तक का पूरा जीएस पढ़ाया जाएगा आपको। पीटी से पहले पीटी की स्पेसिफिक क्लासेस करवाई जाएंगी। इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम इस पूरे बैच में इंक्लूड है। और अभी लीप ईयर सेल चल रही है उनतीस फरवरी तक। भाई यदि 2025, 26, 27 में Attempt देना चाहते हो, इससे बेहतर मौका नहीं है किसी भी बेहतर संस्थान से जुड़ने का। और StudyIQ IAS Hindi के किसी भी एडुकेटर की जो पढ़ाने का तरीका है वो आप इसी चैनल पे, हमारे चैनल पे देख सकते हो। तो आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ाया जाता है। तेरह से चौदह महीने में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। फिर पीटी की specific classes, mains guidance program, interview guidance program इसमें फ्री है। और यदि आप पीटी पास करते हैं तो मेंस के समय में दो महीने तक आपको गुड़गांव में रखना, अपने मार्गदर्शन में आपको पढ़ाना, निःशुल्क आवासीय सुविधाएं भी इसमें इंक्लूड, ठीक है, अगर पीटी पास करते हो। बाईस हजार चार सौ निन्यानवे में ये पूरा बैच मिल रहा है उनतीस तारीख तक, उनतीस फरवरी तक, यानी बाईस हजार चार सौ निन्यानवे में पीटी, मेंस, इंटरव्यू, जीएस भूल जाओ, फिर जीएस, निबंध, सीसेट, करंट अफेयर सब कुछ इसमें इंक्लूड है। इसके अलावा बस आपको अपना ऑप्शनल तैयार करना होगा, ठीक है। तो बाईस हजार चार सौ निन्यानवे में आप इस बैच से जुड़ सकते हो। यदि एडमिशन लेना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां जाके एडमिशन ले लो, या StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाके भी आप एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने से पहले कोड यूज कर लीजिएगा L D L I V E, L D live, L D live code के साथ ये बैच आपको मात्र बाईस हजार चार सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरी क्लासेस से जुड़ना चाहते हो तो ललिता दहिया अकेडमी टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए। मेरी सारी क्लासेस के पीडीएफ, लिंक, नोटिफिकेशन सब यहाँ पे मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज सेम नाम से है, यहाँ पे भी आप मेरे से जुड़ सकते हैं। बाकी अपने ऊपर पूरा विश्वास रखिए, भरोसा रखिए, सही दिशा में मेहनत कीजिए और ये मत सोचिए कि मुझे छः महीने तैयारी करने के बाद ही एग्जाम दे देना है, वो पॉसिबल नहीं है बेटा, है ना। अपना ऑप्शनल पे कमांड कीजिए, जीएस बहुत मजबूत कीजिए, आंसर राइटिंग कीजिए, पीवाईक्यूज लगाइए, एमसीक्यू लगाइए, दुनिया भर की प्रैक्टिस कीजिए, तब जाके कहते हैं ना कि युद्ध करना है तो ये थोड़ी ना है कि भाई आधी तैयारी हुई है चलो युद्ध में कूद जाओ। जब युद्ध में नहीं कूद कूद सकते कि भाई जान चली जाएगी, तो ये भी तो एक तरीके का युद्ध ही है। इस युद्ध में बिना तैयारी के कैसे चले जाओगे, ठीक है। तो आपको सारी तैयारी पहले करनी पड़ेगी, सारे अस्त्र शस्त्र सारे अपने पास रखने पड़ेंगे, चलाना सीखना पड़ेगा, तब जाके परीक्षा में बैठोगे तो सफलता की संभावना की जो प्रतिशतता है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और ये मेन मुद्दा समझ में आया होगा कि यदि इतना प्रतिष्ठित पद, भाई ये पद जिस दिन उस लिस्ट में नाम आ जाता है ना, आपकी जिंदगी बदल जाती है, ठीक है, आपकी बात की वैल्यू होने लगती है सोसाइटी में। इतना आप दुनिया में, मतलब आप अपने अपने क्षेत्र में जो लोग हैं उनके जीवन की दशा और दिशा बदल सकते हो, जो गरीब हैं, जो वंचित हैं, जिनके लिए आप काम करोगे कल को। तो इतना प्रतिष्ठित पद है तो उस पद के लिए छह महीने की तैयारी इनफ नहीं है, आपको कम से कम दो साल की तगड़ी मेहनत चाहिए ही चाहिए परीक्षा से पहले।
तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं उतना ज़्यादा शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। बाकी मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, all thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.